असलाम लीकुम एवरीबन, इट्स योग बॉय असद, मैं आपको वेल्कम करता हूँ अपनी यूट्यूब चैनल थींक इस मीडिया पे क्या आप इमेजन कर सकते हैं कि महस्त तेरा साल पहले एक ऐसी चीज जिसकी वैल्यू पाकिस्तानी रुपी जीरो हो और आज इसकी वैल्यू एक करोड़ पाकिस्तानी रुपे हो मैं बात कर रहा हूँ बिटकोईन के बारे में जिसकी हाल ही में मीडिया पे और लोगों के दर्म्यान बहुत जादा चर्चे है तो मैंने सोचा कि इस पर सही टाइम है कि मैं इस पर एक कम्प्लीट कोर्स बनाओ और आपको इसके बारे में गाइड करूँ मैं इसका एक शौर्ट सा इंट्रोड़िक्शन आपको शेर करता हूँ 31 अक्तूबर 2008 को स्टोशी नकान मोटो नामी शक्स ने एक अख़बार में पिपर फब्लिश करते हैं वो महद उस वक्त उनके दमाग में एक आइडिया था लेकिन अब इस पे लाखों क्रोलर पे की ट्रेड होती है इसके एक्स्चेंज पे जैसा के शेर के एक्स्चेंज होती है बेर में इस कोर्स में step by step एक एक चीज को इक्स्प्लेइन किया है तो लेट्स गेट स्टार्टेड इंट्डू इस विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम बिस्मिल्ला रोह्मान रोहीम तो यह हमारे कोर्स की पहली वीडियो है यह लेक्चर नूमबर वन है इसमें क्या टॉपिक्स हम डिसकस करने लगेंगों या पॉइस त्रेडिंग क्या होती है। और एकचली कोईवी चीज हम खरीते और उसे बेच देन कोई बीच зан measuring 5ц के लिए उसे दस टलर में बेचती हो सबसे पहरता पॉइober another बीगनर्स अप्रोच क्या होती है इसमें नहीं लोग आते हैं नहीं बीगनर्स आते हैं और वह क्रिप्टो कुरंसी के बारे में सुनते हैं कि इसमें बहुत जादा प्रॉफिल्ट हो रहा है बहुत जादा लोग अर्न कर रहे हैं डिफरेंट ग्रॉप से तो अपने पैसे डा वो बगयर knowledge के अपना पैसा cryptocurrency में डालते हैं और वो उन्हें पहले 90 दिन में ही lose कर देते हैं Because there is difference between speculation and learning यह क्योंकि financial market है जब तक आप उसे सीखेंगे नहीं आपके पैसे lose करने के chances जाद हैं इसकी 5 types हैं सबसे पहले scalpers हैं then momentum है, then technical traders है then swing traders है, then fundamental traders है सबसे पहले हम discuss करेंगे scalpers क्या होते हैं scalpers traders, asset traders होते हैं जो दिन में कई दफा trading करते हैं और कई दफा उस पे से निकल जाते हैं Scalping is a trading strategy geared towards profiting from minor price changes in a stocks price वो अपने छोटा छोटा profit खुर्चते हैं और निकल जाते हैं कोई भी coin खरीदा है, उसकी price थोड़ी सी up हुई है तो वो अपना पैसा उससे निकाल लेते हैं फिर वो coin खरीद देंगे, चाहे वो signal पर उठाएं चाहे वो खुद analyze करके उठाएं जब उसकी price थोड़ी सी महिंगी होगी वो अपना margin रखके उसमें से निकल जाएंगे इसे कह जाए स्कालपर Traders Then आते हैं Momentum Traders Momentum Traders actually different हैं स्कालपर की निस्बत Momentum Trading is the practice of buying and selling assets according to the recent strength of price trends इसमें ये price trends को follow करते हैं It is based on the idea that if there is enough force behind a price move It will continue to move in the same direction अगर इन्हें बताया जाता है कि इस trade में इस particular coin में उपर जाने वाला है बहुत जादा कोई ने signal आता है या कोई बड़े लेवल पर कोई चेंज आती है तो ये अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करते हैं और उसकी जब price higher हो जाती है तो इसमें से अपना पैसा निकाल लेते हैं Then हम बात करते हैं technical trading की ये समझने वाले trading है इसमें आप मैं क्योंके एक technical trader हूँ इसमें आप analyze करते हैं graphs को, charts को, candlesticks को तो इसके हम definition को भी समझेंगे लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि Then आजाती है financial trading ये बड़े level की थोड़ी सी trading है बड़ी picture पे देखी जाती है Financial trading or fundamental trading is a method where a trader focuses on a company specific events to determine which stock to buy and when to buy it इसमें जो fundamental traders होते हैं वो देखते हैं कि बड़ी companies crypto में पैसा कब डाल रही है कब निकाल रही है मैं आपको इसकी एक recent example देता हूँ जैसे Elon Musk ने अपने बहुत साधा पैसे bitcoin में invest किये तो bitcoin अब all time high चला गया तो ये ऐसी news को ऐसे events को देख रहे होते हैं जब भी bitcoin की value बढ़ने लगती है ये इसमें पैसा डालते हैं और फिर अपना पैसा profit जब उन्हें होने लगता है तो उसमें से पैसा निकाल लेते हैं ये value थोड़ी से भी आप हो तो उसे निकाल लेते हैं फिर फिर trade लगाते हैं फिर उसमें से अंद करते हैं swing trading as a long term hold आई है इसमें से आप minimum 30 days एक दिन से जादा है एक मां भी आप hold कर सकते हैं 6 मां भी hold कर सकते हैं एक साल भी hold कर सकते हैं depending upon the nature of the coin के price coin की क्या है coin की value कितना उपर जाएगी क्या इसकी expectation है ये swing traders कर लाते हैं ये swing trading मैं मुश्वरा दोंगा उन beginners को जिने इतना जादा knowledge नहीं है about cryptocurrency तो वो swing trading ही करें क्योंके swing trading ही best है उनके लिए क्योंके वो long term hold करके जब coin की price उपर जाएगी तो वो इसमें से earn कर सकते हैं यह हमारा lecture number one था अमीद करता हूँ आप सबको इस चीज़ से समझ होगे मिलते हैं lecture number two में जो के बहुत important है आपके लिए thank you very much brothers अंशाला मिलते हैं आपको next lecture अलाहापीज था करना इस हैं